गुड मॉनिंग सभी को गुड मॉनिंग दोस्तों साट कुश्चन आज की क्लास में डिसकस करेंगे विद एक्ष्टाफ़ेक्ट यह सभी टॉप के क्वेश्चन होंगे इंपॉर्टन कुश्चन होंगे कुछ ऐसे प्रस्व हैं तो पुलिस की परिक्षाओं में कई बार पू लिए स्रूरू करते हैं, आज की क्लास, इसका अंसर करिए कुंश्चन नमबर फश्ट केड़िये, सब जल्दी सा अंसर करिए कुंश्चन नमबर फश्ट के लिए बताएज रहाइट अंसर क्या होगा, भारत की निम्ने नदियों मैंसे कौन डेलटा नहीं बनाती है, चार है तो आप लिए और लोग याद रखेगा घंगा गोदा वरी महान दिए यह सभी और याद रखेगा पस्चिम के और वैती आप लोग याद रखेगा पस्चिम के और वहती है तो आप सागर में जाकर मिलती है ये भी याद रखें इंपॉर्टेंट है परिक्षा की द्रेश्टी से जिसमें कुश्चा नमबर प्रिश्ट का अप्सर नमबर टी दिया उनका सही उत्तर है और अप्सर नमबर टी करेक्टर अंसर होगा आँगे बढ़ते हैं इसका अंसर करिए कुश्चन नमबर दो के लिए बताईए प्रिथम भारती मूख फिल्म राजा हरिस्चन के निर्माता कौन थे पहली बात तो आप लोग याद रखेगा परिक्षा में पूछा जाएगा भारत की पहली मूख फिल्म कौन से है तो आप लोग याद रखेगा राजा हरिश्चन इसके निर्माता आपको बताना है कौन थे और भारत की पहली बोलती फिल्म भी पूछ सकते हैं तो आप लोग याद रखेगा आलमारा आलमारा भारत की पहली बोलती फिल्म है चलिए सबीस का अंसर करिए कुछिन इंबर दो के लिए बताई इसका राइट आंसर क्या होगा गुड तो ये करेक्ट आंसर होगा डादा साहिब फाल के जोस आपसर नमबर रेस का राइट आंसर है दादा साहिब फाल के निर्माता थे पिर्थम वारती मूग फिल्म राजा अरिश्चन के तो आपसर नमबर ये करेक्ट आंसर होगा सभी ने करेक्ट आ answer दीज़ आफ सभी के राइट answer है इसका answer करिएगा question number 3 कि लिए के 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 की किसिया लेंगविज क्या है सभी जल्दी से answer करिए question number 3 के लिए क्या पूछा गया के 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 लिए लैंगविज डिए बताइए क्या है जिसना भी life season को लाइक किया लाइक कीजिए, सेर कीजिएगा, चैनल पर नई हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वालाकन को प्रेस कीजिए, टाकि सभी नोटिपिकेशन आप तक पहुंच सकें, इसका राइट अंसर है, ऑफिसन इमबर, ए होगा, मल्यालम, क्या करेक्ट अंसर है, ऑफिसन इमबर, इ से आप लोग याद रखेगा, केरल को वारत में मसालों का वगीचा भी कहा जाता है, आँगे बढ़ते हैं, इसका अंसर करिए, कुश्चन नमबर फोर के लिए, अच्छा कुश्चन है, इस प्रकार के कुश्चन पर इच्छा हम पूछे जाते हैं, बताएए, निम्न मैसे क कुश्चन नमबर फोर के लिए, बताएए, इसका राइट अंसर क्या होगा, गुट, वारिकुट दोस्तों, अंसर सभी लोग दीजिए, राइट है रहूंगा, आप लोग अंसर करिएगा, क्या पूछा करें, मैसे कौन सा बारती राज, नेपाल के साथ बार्डर सेर नहीं करता है, नेपाल, आरत का पडोसी देश है, एसिया महादीत के अंतर करता है, काट मांडू नेपाल की राजदानी है, कई बार मैंने आपको बताया भी है, बेहर नेपाल के साथ बार्डर सेर करता है, बेहर करेक्ट अंसर नहीं होगा, फिर से आंसर करिएगा, आप से करता है बॉर्डर येपाल के साथ पाक्या आप लोग याद रखेगा बिहार उत्तर प्रदेश पेस्ट पंगॉल ये सभी करते हैं तो आपसे नंबर डीज का राइट आंसर होगा आंगे बढ़ते हैं इसका आंसर करिए कुश्चा नंबर फाइब के लिए प्रस्न इस प्रकार से है बारिस की फ़ार के बाद इंद धनुस कहां दिखाई देता है ये आपको बताना है बारिस की फ़ार के बाद बताईए इंद धनुस कहां पर दिखाई देता है इसका राइट आंसर आपसे नंब सिक्स के लिए इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों गोल्ड डी करेक्ट आंसर होगा जॉन जैकब ने यह सुप्सें निम्बर टी करेक्ट आंसर होगा उत्प्रे रख की खोज जॉन जैकब ने की थी तो आपसें निम्बर टीस का राइट आंसर है इस पार आप सभी ने करेक्ट आंसर दिये वर्यकुर दोस्तों इसी प्रकार से आंसर करिएगा इसका आंसर करिए कुश्चन निम्बर सेवन के लिए बताईए नर्मिदा एवं तापी नदियों के म राज मेल पाडियां या फिर बिन्द फरवर्ड इस प्रकार से आपसन से तो इसका आंसर करिए कुश्चन नंबर सेवन के लिए इसका राइट आंसर आपसें नंबर भी होगा सत्पुड़ा पाडियां या स्पी करेक्ट आंसर होगा आप लोग याद रखेगा जो तो आप लोग याद रखेगा गोरगपुर उत्त प्रदेश में है, पूछा जाएगा कहाँ पर है, तो आप लोग याद रखेगा उत्त प्रदेश में है, किस नदी किनार इस्तित है, रप्ति नदी के किनारे बसाए, D correct answer होगा इसका, इसका answer करिए question number nine के लिए, ये भी लक्ष दीप समू, अंजमान निकोबार दीप समू, दादरा नागर हमेली तथा धमन दिव, इस प्रकार से आप्सेंस हैं तो उस सभी इसका आंसर कर ये कुश्चे नमबर नाइन के लिए, उताहिए इसका राइट आंसर क्या होगा अंजमान निकोबार दीप समू, आपको याद रखेगा, अंजमान निकोबार दीप समू, बे आप बंगॉल, बंगॉल की खाड़ी मिस्ते थे, तो उसका राइट आंसर होगा अब देखिएगा, अगर हम अंजमान निकोबार दीप समू की बात करें, यह भारत के कैन सासित पर देष है, आप लोग जांते भी होंगे, कई बार मैंने आपको बताया भी है, राध धानी पूछ सकते हैं, रादधानी पूछ सकते हैं अंडमान निकोबार दीप सम्भू की क्या है तो आप लोग याद रखेगा पोर्ट विलियर अंडमान निकोबार दीप सम्भू की रादधानी है और दूसरा कुछा जाएगा अंडमान निकोबार दीप सम्भू की सबसे उची चोटी कौन सी है त प्रेस्ट ने इनको आप लोग याद रखिएगा गुड मॉनिंग सी करेक्ट अंसर होगा इसका चलिए आंगे बढ़ते हैं इसका अंसर करिए कुछ्चा नंबर टैन के लिए सभी जली सांसर करिए कुछ्चा नंबर टैन के लिए बताइए तिरमएडी नहर में किस नदी से पानी आता है इसका राइट अंसर क्या होगा सौन कोसी गंड़क या फिर मयू राच्छी तो सभी इसका अंसर करिए कुछ्चा नंबर टैन के लिए बताइए इसका राइट अंसर क्या होगा डेली सुबह दस बज़े क्लास होगी उसके बास साम को तीन बज़े क्लास होती ह साम को आट बजे क्लास होती है और ये वाली जो क्लास है सुबर साथ बजे होगी डेली तो सभी डेली सभी सेशन को जोएंग कीजिएगा इस पेसल आपकी परिच्छा के लिए अब इसका आंसर करिए कुश्चा निम्बर टैन के लिए बताई इसका राइट आंसर क्या होगा त्रवैडी नहर में कहां से पानी आता है किस नदी से को सी करेक्ट आंसर नहीं होगा इसका इसका राइट आंसर आपसर नमबर सी होगा गंडग नदी से सी करेक्ट आंसर होगा आप लोग याद रखिएगा त्रवैडी नहर में गंडग नदी से पानी आता है आपसर नमब टेन का option number सी दिया उनका सही उत्तर है गंड़क करेक्ट answer होगा अब इसका answer करिए question number ग्यारग लिए बताइए बेरियम का रसायनिक टती क्या है साइंस से समंदित question है बताइए इसका right answer क्या होगा वेरियम को किस से represent क्या जाता है अगर प्रमारु क्रमांग पूछ जाए तो आप लोगा याद रखिएगा फिप्टी सिक्स फपन परमारु क्रमांग होता है कि से represent करते हैं बी एस से represent करते हैं तो option number मेंस credit answer है एक correct answer होगा अब जोग याद रखिएगा अब चलिए आंगे बढ़ते हैं, अब इसका answer करिये QC नमबर बारग लिए, बताइए प्रद्पी के प्रश्ट, स्थल का कितना भाग रेकिस्तान है?, यह अच्छे कुश्चन है, तो श्थल के इसका रायटांसर क्या होगा, प्रद्पी के इस्थल प्रहष्ट का कितना भाग रेक है RAW करेक्ट आंसर होगा अब इसकाTON सर करिए कुछक्षिछ नंबर क्लिए पताई इसका राइट आंसर आपसे नमबर A होगा अलिगर्ड मुस्लिम विस्ट पिद्याले की यह आपसे नमबर A इसका राइट आंसर है आपको गयाद रखेगा अलिगर्ड मुस्लिम विस्ट पिद्याले किस था अपना किस ने की थी सेद अहमत खाने तो आपे नमबर रिय इसका राइट आंसर जिसने भी कुष्चे 938 का ओफा नमबर आदिया उनका सही हुटतर है अब इसका अंसर करिए कुष्चे 9otex के लिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा निम्लिकित दर्रों मैंसे किस से होकर लेह जाने का रास्ता है ये आपको बताना है चार आपको दिये गए हैं बताइए किस दर्रे से होकर लेह जाने का रास्ता है ये आपको बताना है योजिला दर्रा सिप्कीला दर्रा चुम्भी रिडाटी या वनिहाल दर्ड़ा इस परकार सब सबोड़ एंसे तो इसका अंसर करिये QUYTION оружा कि लिए किया होगा वी करेक्ट औरसर नहीं होगा इसका रायच अंसर आप AI करेक्ट अंसर नहीं होगा अब इसका answer करिएगा question number 15 के लिए computer से सम्मन्दिक question है पताईए इसका right answer क्या होगा command control प्लस पी का प्रयोग किया जाता है किसके लिए किया जाता है प्रयोग तो अब इसका answer करिए question number 15 के लिए इसका right answer option number भी होगा paste करने के लिए बी correct answer होगा command control प्लस प्लस प्रयोग किया जाता है पेस्ट करने के लिए option number 15 का right answer है अब इसका answer करिएगा question number 16 लिए सभी जल्दी सा answer करिए question number 16 लिए पताईए इसका right answer क्या होगा बारती सम्दान का कौन सा अनुच्छेद 66 आपको बताना है किस से सम्देथ है ये पूछा गया है बूट बॉनिंग सभी जल्दी सा answer करिए question number 16 लिए बताईए इसका right answer क्या होगा आठकल आपको बताना है 66 किस से सम्देथ है इसका right answer option number लिए बताईए दोस्तों माचिस की तीलियों में होता है क्या होता है माचिस की तीलियों में यह आपको बताना है सल्फर मेंगनीसियम पोटेसियम या फिर रैट फास्पोरस इस प्रकार से आपसंस हैं तो इसका answer करिए question number 17 के लिए इसका right answer option number लिए रैट फास्पोरस क्या correct answer 18 का right answer होगा अप लोग याद रखेगा माचिस की तीलियों में रैट फास्पोरस होता है तो option number 10 का right answer है जिसना भी question number 17 का option number 10 लिए उनका सही उत्तर है अब इसका answer करिए question number 18 के लिए इसका right answer करिए question number 18 के लिए बताएए निम्न मेंसे कौन सी एक हमालेई पार नदी है उस नदी का नाम बताएएगा ये अच्छा कुश्चन है तो सभी का answer करिए बताएए इसका right answer क्या होगा आज की class में start question discuss करेंगे इसमें कटिन और सरल दोनों प्रकार के question होगे तो सभी class को ध्यान से देखिएगा इसका right answer आफसर निम्बर भी होगा सतलज यस प्री correct answer होगा जो सतलज नदी है सतलज नदी है इमालेई पार नदी है तो option number piece का right answer है जिसना भी question number 18 का option number B दिया उनका सही उत्तर है इसका answer करिए question number 19 के लिए quality से समदित प्रसन है बताएए right answer क्या होगा भारती संसद में लोक लेखा समित का अध्यक्ष कौन होता है यह आपको बताना है good morning सभी जली सा answer करिए बताएए इसका right answer क्या होगा भारत option number A होगा बिपक्षी दलका नेता यह सा option number A का right answer है आपको गयाद रखिएगा पारती संसद में लोक लेखा समित का अध्यक्ष होता है बिपक्षी दलका नेता तो option number A का option number A दिया उनका सही उत्तर है इसका answer करिए question number 20 के लिए बताएए टेलीग्राम के संसापक कौन है टेल इसका answer करिए question number 21 के लिए बताएए बंगला तेवार निम्न मैसे किस जन जाती द्वारा मनाये जाता है यह आपको बताना है good options को पढ़ लीजिए उसके बादिया आंसर करिए जलबादी मांसर नहीं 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 गारो जन जाती बूटिया जन जाती था जाता है यह आ जन जाती यह फिर फील जन जाती द्वारा इसका राइट answer option number A होगा गारो जन जाती द्वारा यह आपको बताना है यह आपको बताना है तो सभी सका आंसर करिए कुष्चरन नंबर राइस के लिए बताइए इसका राइट answer क्या होगा गुल्ट एकिसीए इसका राइट answer अच्छे सब्सक्राइब के लिए के वी जुक्रापी समन्दित कुष्चिन अच्छा कुष्चिन है पताई इसका राइट आंसर क्या होगा दक्षडी पठार के सौरी दक्षड वारत के पठारी पिर्देश को कौन सी नदी दो वागों विवाजित करती है उस नदी का नाम बताईएग अच्छिन अच्छ के लिए उसका राइट आंसर आप्षिन नंबर एगोगा निर्मिदा नदी उसका राहत राहत आंसर आप लोग याद रखेंगा राज की नदी है इसका answer करिएगा question number 24 के आपको बताना है जो पंजाबी वासा है किस लिपी में लिखी जाती है सभी जल्दी सांसर करिए बताइए इसका राइट answer क्या होगा पंजाबी वासा किस लिपी में लिखी जाती है इसका राइट answer क्या होगा दोस्तों बी करेक्ट आंसर होगा गुर्मुखी लिपी में यह सब्सक्राइब याद रखेगा पंजाबी बासा गुर्मुखी लिपी में लिखी जाती है तो अब इसका आंसर करिएगा कुश्चे नंबर 25 के लिए बताइए मानस किसकी साइग ने दी है सबी जली से आंसर करिएगा क्या पूछा गया है मानस किसकी साइग ने दी है गोदाबरी कृष्णा महा ने दी आ पिर ब्रंपुत तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्से नंबर डी ब्रंपुत की यह आप्से नंबर डी करेक्ट आंसर ह मानस ड्रमपुत की साइग नदी है ड्रमपुत नदी का जोधिया में ये टिबबत मेंसे संखणफुक नाम से जाने जाता है दंपत नदी को अब इसका आंसर करिए कुश्चा नमबर टॉंटी सिक्स के लिए बताइए दामोदन नदी कहां से निकलती है इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों क्या पूछा गया जो दामोदन नदी है ये कहां निकलती है इसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर आपसे निमबर भी होगा छोटा नांग पर पठार से या स्पी करेक्ट आंसर होगा दामुद नदी छोटा नांग पर पठार से निकलती है तो आपसे निमबर पीस का राइट आंसर होगा अब इसका answer करिए question number twenty seven के लिए. बताएए बारत में राष्टी आइकापलन सबसे पहले किसने किया था? यह आपको बताना है बारत में सबसे पहले. राष्टी आइकापलन किसने किया था? इसका right answer option number three होगा. दादा भाई में किस इस्तान पर है? यह आपको बताना है. तो सब इसका answer करिए बताएए इसका right answer क्या होगा? गुड मॉनिंग. बताएए इसका right answer? गुड इसका right answer option number three होगा. भारत दालों का सबसे बड़ा उत्पादक है. पहली बाद तो आप लोग याद रखेगा परिक्षा हम पूछा जाएगा. तो आप तो ग्याद रखेगा जो भारत है डालों का सबसे बड़ा उत्पादक है और डालों का सबसे बड़ा उत्पादक भी है यह इसका हांगे बठते हैं अब इसका अंसर कर एक कुश्च Ça म numbers 29 के लिए पताई किस सहवाल कौंचर्टक सहवाल तो इसका राइट-ांसर क्या होगा सफकि अंबर खिबट्ल रहल को प्लॉरेयला को सी करेक्ट ऑन्सर होगा लोरेला सेवाल को wizard को अंतरिक सेवाल कहते हैं आप्सन इंपर 16 का रायट अंसर है जिसमें भी कुशन इंबर 29 का आप्सनिमबर सी या उनका स्यूटतर, इस का औwnसर करिएगा कुश्चेन number 30 के लिए, कँश्चेन कार्ट ममपारियां कहां पर है, आप को बताना है, जो कार्ट ममपारियां ये भारत में कहां पर है, जमुकासमीर, माचल प्रदेश, केरल, या फिर महराश्ट में, इस का राइट- तो इसका आंसर करिएगा जो इड़की जल्विद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् सब्सक्राइब कर दोग याद रखेगा अनुच्छा के अधकार से संब्सक्राइब अगर पूछा जाए किस प्रकार का अधकार है तो आप लोग याद रखेगा अब इसका आंसर करिए किस से संब्सक्राइब करिए किस से संब्सक्राइब करिए किस से संब्सक्राइब करिए के पहले भारती गवर्नर कौन थे उनका नाम बताईएगा इसका जो राष्टी करण है पूछा जाता है कब हुआ था अर्बिया का तो आप लोग याद रखेगा नाइटीन फोर्टी नाइन में हुआ था बर्तमान में सक्षिका अंदास इतके गवर्नर है और मुक्षाले कहां पर रहार भी आएगा तो मुंबई में आप लोग याद रखेगा बैंकों का बैंक कहते हैं इसे वारत में इसका रायट अन्सर होगा option number a cd अंसर है अब इसका अंसर करिये question number 35 लिए बताईये सत्वलज नदी का रिख बैदिग नाम क्या है उपको बताना है सतलज ननी पा रिख बैदिग नाम क्या है इसकाBack ऐसकरा शूत nhấtर अणसर होगा सतले जनेदी का जो रिक वैदिंग नाम है सुतुद्री है तो आपसर नमबर टीज का राइट आंसर है जिसने अभी कुछ्छा नमबर टी लिया उनका सही उत्तर है अब इसका आंसर करिए कुछ्छा नमबर टीजिक्स के लिए बताइए निम्ड मैंसे कौन वारत का पहला हरि पोर्ट क्या करेक्ट आंसर है डीज का राइट आंसर होगा अब लोग याद रखेगा जो हल्डिया पोर्ट है यह भारत के पहला हरुद बंदर का है तो आपसर नमबर टीज का राइट आंसर होगा अब दूसरा कुछ्छिए पूछा जाएगा हल्डिया पोर्ट कहां पर ह तो आप लोग याद रखे वेस्ट बंगॉल में है कहां पर है बेस्ट बंगॉल में अल्दियापूर डी करेक्ट अंसर है अब इसका अंसर करिए कुश्चा नंबर थर्टी सेव इनकली आपको बताना है कौन्टम सिद्धान को किसने प्रतपादित किया है सबी जल्दी सांसर है अब इसका अंसर करिए कुश्चा नंबर थर्टी सिक्स के लिए सबी जल्दी से आंसर करिए कुश्चा नंबर थर्टी सिक्स के लिए आपको बताना है निम्न मैसे किस इस इस्थान पर आडविक बिद्दो तूर्जा सायंत नहीं है तो सबी इसका अंसर करिएगा देख आर्डविक्स उर्जा सेयन नहीं है तो आप्टर नम्बर बीस का राइट आंसर होगा बी करेक्ट आंसर इसका आप लुए को आप लुए तो कुछ्छे नम्बर थर्टी एट का करेक्ट आंसर क्या होगा बी करेक्ट आंसर होगा विजय बाड़ा या फिजय बाड़ा में आडविक्विद्दुस उर्जा सेयन नहीं है अब देखियेगा तारापर कहां पर है महराश्ट में आप लोग या साथ रखेँगा इंपॉर्टेंट है परिक्षाइज किरे द्रस्टी से अभी सक्राइब करिये कुछिछे नमबर 39 के लिए तो इसका कांसर करिये कुछ्ट में 39 के लिए पताइए किसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर आपसे नमेंसे कौन अर्धिचालक है चार आपको दिये गए हैं पताइए इनमेंसे कौन अर्धिचालक है इसका राइट आंसर बिताईएगा उसका राइट आंसर आपसे नमेंबर डी होगा जर्मेनियम क्या करेक्ट आंस परिक्षाँ में इसी प्रकार से पूछा गया है जिसे आप लोग याद रखेगा आपके विए अक्जाम में पूछ सकते हैं इसका आंसर कर यह कुश्चे नंबर कोटी वन के लिए बारत में क्या पूछा गया है बारत में जो राश्टी प्राउद्दों की दिबस है यह कम मन जाता है तो आप्षण इमबर सी का राइट आंसर होगा डेली होगा सुबई साथ बज़े ताइम को याद रखेगा इसका रायट आंसर आप्सण इमबर सी होगा चलिका आँगे बरते हैं अब इसका आंसर करिए कुश्चन अमबर फूर्टी टू करेब को बताना है बहारत answer option number C होगा 5 साल का question number 43 के लिए आपको बताना कुमी ना का लोक निरत किस सब्सक्राइब इसका आंसर करिए किस्ट में परेच यब त्रेट किसा कहते हैं इसका नांबर किसे कहते हैं क्या पूछा गया है महाराश्ठ का सुक्राद किसे कहते हैं कि यह से कहते हैं यह स्वे तुछा एक आन्से के लिए गुड इसका राइट अंसर औपसिंड निमबर डी होगा मजी रानाडे जास ऑपसिटिन अंबर डी सका करें सरे आप लोग याथ रखे गा माराष्ट को सुकराथ कहते हैं मजी रानाडे को तो और सीके beyond आनाडे को तो आंसर को है अब इस करिए कुछ्छा नंबर 45 के लिए इसका राइट आंसर क्या होगा इसी करेक्ट आंसर होगा भारती आर यह वारत का राइट आंसर है जो भारती आर है यह वारत का सब करिए कुछ्छा नंबर 46 के लिए इसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर आपसर नंबर स्वेज नेयर न logr है मिश्ट मेर इसका राइट अंसर होगता कर लिए कुश्चर नंबर भोटीसेविन के लिए फ़से है अब क्या पूछा गया से प्रष्ट कर इस का राहिट अन्सर होगा इस नंबर Q पर है या d तो आपसे नंबर इसका राइट आंसर है यह रियल एक्जाम डेट है परिक्षा जो है तेज़ अगस्त से सुरू होगी तेज़ अगस्त को होगी उसके बाद 24 25 31 अगस्त को परिक्षा होगी तो सभी लोग अप सिर्फ पिश्टडी पर फोकस कीजिएगा यह सही अग्याम डे तेज़ से सुरू है परिक्षा है इसका राइट आंसर आपसे नंबर यह गाट इन अब इसका अंसर करिएगा कुष्ट्य नंबर 48 के लिए तो डेली सभी लोग सेशन को जोइन कीजिएगा डेली क्लास्स होगी इस पेसल अपकी परिक्षा के लिए यूपी पुलिस के से दिया जाता है पुट गालियों को दिया जाता है अप्से नंबर सीज का राइट आंसर होगा इसका राइट आंसर क्या होगा है तुछ का राइट एम्बर लाइट गया है कंप्यूटर एडिजाइन गया अप्सार करियेगा इन में से रक्त कमाप्यंत कौन सा है रक्त का मापक्यंत आपको बताना है तो इसका राइट सब्सक्राइब करेक्ट आंसर होगा इसका आंसर करिएगा बारी जिल की खोच किस ने की थी सब्सक्राइब क्या होता है पूछा जाता है तो आप लोग याद रखेगा डीटीरियम ऑकसाइड होता है फॉर्मूला होता है डी टू ओ खोच किस ने की थी एस सी यूरेन है भी करेक्ट आंसर होगा अब इसका आंसर करिए कुछ्चा नंबर फिप्टी टू के लिए आपको बताना है प्रक्षाज सांस्कृतिक केंद्र बारत भवन कहां पर है तो उस्सवी का अंसर करें बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है सांस्किर्थ केंद्र भावध भवन कहां पर है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों लखनो बोपाल पटना या फिरिंडॉश लिए उसका राइट श् website नंबर भी होगा बोपाल था हरिद्वार गंगा नदीक किनार इस्टित आपको याद रखिएगा उत्राखंड में हाँ पर रहे उत्राखंड में हिंदुओं का सीर्थ इस्टल भी है बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा सबी जल्डी सांसर करिए कुष्चा नंबर 53 के लिए इसका राइट आंसर आपसे नंबर भी होगा राजा बिकमादित भी करेक्ट आंसर होगा बिकमादित ने हरिद्वार इस्टित हर की पौड़ी का निवार करवाया था अभी इसका आंसर करिए कुष्चा नंबर 54 के लिए इंडिया डिवाइड इट कुष्टक किस ने लिखी है तो सब इसका आं समदान सबा के हिस्टा थे ये किस राज के थे ये आपको बताना है तो सबीस का आंसर करिएगा इसका राइट आंसर आपसे नंबर भी होगा असम के भी करेक्ट आंसर होगा गोपिनाद बौट दूलाई समदान सबा के हिस्टा थे और ये असम के रहने वाले थे तो पीस का रायट अंसर होगा अब देखिएगा अगर पूछा जाए असम के पहले मुखमंत्री कौन से तो आप लोग याद रखिएगा आंगे चल कर ये असम के पहले मुखमंत्री भी बने थे गोपिनाद बौर्दुलाई अब इसका अंसर करिए कुश्चा नंबर फिप्टी सिक्थ क अब इसका अंसर करिए कुश्चा नंबर फिप्टी सेविन के लिए आपको बताना है बारती राष्टी का अंग्रेस का उन्निस सो पांच में जो अन्मेद अद्बेसन हुआ था बनारस का उसकी अध्यक्ष ता किस ने की ता आपको अध्यक्ष बताने हैं तो सब इसका अं अंसर आप लोग याद रखेगा उन्निस सो पांच में बनारस सद्बेसन हुआ था आइंसी का अध्यक्ष ता की थी गोपाल केश्णु उप्ले ने तो आपको निमबर सीज का राइट आंसर है अब इसका अंसर करिए कुश्चा नंबर फिप्टी एट के लिए आर्जिन प सब्सक्राइब कर देना प्रारम हुआ तो आपसर नंबर पीस का राइट आंसर है अब इसका अंसर करिये कुश्चा नंबर फिप्टी नाइट आइप को बताना है संगम साइट किस पार्टी वासा में लिखा गया है तो सबीचा इसका राइट आंसर क्या होगा यह जो संग करिए कुश्चा नंबर साट के लिए आज के लाइट कुश्चा नैं बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा कालМार क्वाया सब आणेश के कर इसका राइट आंसर वायर तो गुड चलिए दोस्तों आज की क्लास नमने जीके के साथ इंपार्टेंट कुश्चिन डिस्कस के बित एक्स्टा फैक्ट आई होप आप सभी को यह प्रस्ट में समय जाए होंगे सो क्लास को लाइक कीजिए सेर कीजिए चैनल पर नई है अंगली क्लास होगी अभी 10 बजे स्वए sवी लोग सेशन को जोइन कीजिए को याद रखेंगा सुवए 10 बजे आपकी अंगली क्लास होगी येस राजू चलिए सिक साथ मैं आपको मिलूँगा अंगली क्लास में थैंक्यो गाइस थैंक्यो पर वाचिंग